Hello friends, good morning. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। Welcome है आपका अपने चैनल में। तो यहाँ पे मॉर्निंग से व्लॉग स्टार्ट हो गया। मॉर्निंग भी नहीं है क्योंकि मतलब झाड़ू पोछा सारा काम लगभग हो ही गया है मेरा। तो आज मुझे डस्टिंग करनी थी, तो मैंने कहा पहले मैं नहा लूँ, नाश्ता कर लूँ, उसके बाद डस्टिंग करूँगी, क्योंकि इतनी डस्टिंग का इतना वो कुछ रोल है नहीं आजकल। तो यहाँ पे ये कपड़ा था, ये मैंने निकाल दिया, धूल धूल हो रही थी तो मैंने कपड़े से ही पोंछ ली धूल और निकाल ली। वैसे ये पहले करना चाहिए था, चलो कोई नहीं, अभी कर लिया, जब जागो तभी सवेरा। तो ये डस्टिंग कर ली, कर करनी मैंने स्टार्ट कर दी है। धूल वगैरह ज़्यादा रहती नहीं है, बट वो ये बच्चे ना दाग लगा देते शीशे वगैरह में, और जैसे पानी भी जैसे गिर गया, एक तो कंजेस्टेड है, आप देख ही रहे मतलब जगह नहीं है, पानी गिर गया तो उसके भी ना दाग फर्नीचर में पड़ ही जाते हैं। तो इसलिए मैंने कहा चलो डस्टिंग कर लेती हूँ। और कॉलिन से मैंने गीले कपड़े से तो मैंने कर ही रही थी बहुत बार, मतलब जैसे जैसे जहाँ पे लग रहा था, लेकिन कॉलिन से मैंने कब से नहीं करी थी डस्टिंग। तो बस ये शीशा, ये वाला शीशा ना अच्छा चमक जाता है, बट वो वाला शीशा ना वो निकल भी रहा है ड्रेसिंग ना, एक तो इतना सस्ता सा ये भी लाए थे हम उसे, उसका शीशा पीछे की तरफ निकल रहा है, पता नहीं क्या। एक तो बच्चे भी पाँव लेटे रहेंगे, पाँव मारते रहेंगे ड्रेसिंग पे, तो बस यही है, वो शीशा निकल रहा है उसका, तो वो ज़ोर से भी ना मैं उसे साफ़ नहीं कर सकती, नहीं तो कहीं पूरा ही निकल के हाथ में आ जाए, नीचे से एक तरफ से निकल गया है वो। तो चलो जैसे जगह है उस हिसाब से वो लेना पड़ता है फर्नीचर वगैरह भी, तो वो हमने ले लिया था, ऐसे ही पसंद आ गया था तो ले लिया था। अंदर रूम की डस्टिंग हो गई है, तो बस यहाँ पे भी डस्टिंग कर लूँगी, तो यहाँ पे भी डस्टिंग कर लूँगी। और आज नाश्ते में मैंने आलू उबाल रखे थे रात के ना, मंडे को मेरा व्रत है, ये ट्यूसडे का है, तो मंडे को व्रत था, पूजा भी हो गई मेरी, जैसा आप मंदिर में देख ही रहे होंगे। तो आलू उबाल रखे थे मैंने, आलू की सब्ज़ी बनाई थी मैं, अक्सर आप लोग देखते हो मैं व्रत में वही बनाती हूँ, मुझे वो ना टेस्टी भी लगती है। तो वो बनाई थी मैंने आलू टमाटर के झोल, मतलब हमारे यहाँ झोल बोलते हैं, तो वो बनाया था मैंने। और फिर आलू रखे हुए थे मैंने, तो पहले मैं सोच रही थी पराठे बनाती हूँ, फिर पहले दिन भी मैंने गोभी के पराठे दिए थे बच्चों को, तो फिर मैंने वो कर दिया था, आलू की सब्ज़ी बना ली थी, सूखी सब्ज़ी, और अच्छी बन जाती है, बहुत टेस्टी बनी थी। और रोटियां बनाई थी स्कूल के लिए, तो मैं हमेशा पराठे ही देती हूँ, क्योंकि रोटी ऐसा लगता है सूखी सूखी सी होगी, तो पराठे ही देती हूँ मैं स्कूल के लिए। तो बस, और ये ये नाश्ता भी ना आजकल दो तीन दो तीन बार बन रहा है, और वैसे तो हमेशा ही बनता है, क्योंकि आजकल ना ये होता है गर्मा गर्म रोटी ही अच्छी लगती है। तो बस मैं यहाँ पे आ गई थी, मैंने ये कर दिया था, मैंने फ्रिज खाली कर दिया था, मैंने कहा फ्रिज की भी थोड़ा सफाई कर देती हूँ, दूध दूध गिर गया था उसमें ना, ये निकाल रहे थे, आरव निकाल रहा था शायद, और वो उसमें दूध गिर गया था, तो ट्रे मैंने निकाल के सारी रख दी है। इतना गंदा नहीं है फ्रिज, अभी देखोगे आप तो इतना गंदा नहीं है, बट मैंने कहा चलो ट्रे धुल देती हूँ सारी और पोंछ लेती हूँ सूखे कपड़े से ना, तो ये फिर ये कितना नहीं रहेगा। और इसमें भी मैंने, और मैंने इधर से लगा दिया कैमरा, उधर से लगाना चाहिए था, इधर से लगा दिया ट्राईपॉड, चलो कोई नहीं, तो ये है कि सूख जाएगा। और ट्रे ना धुल के चमक जाती है, उसके ऊपर वो मैंने रखा था मैट ना, बट मुझे अच्छा नहीं लगे वो मैट ना, उससे ना स्क्रैच पड़ रहे थे, वो स्क्रैच पड़े थे, शायद वो अच्छे वाले नहीं थे होंगे ना, तो जब अच्छे वाले लाऊंगी तो वो लगा दूँगी। उससे मुझे लगा स्क्रैच पड़े थे, एक दूसरे आते तो वो ले आऊँगी मैं जब, तब रखूँगी। वैसे ट्रे भी ठीक रहती है क्योंकि निकाल लो धुल लो बस। और वो तो यहाँ पे थोड़ा बहुत डस्टिंग कर दूँगी, सामान उठा उठा के। इतना गंदा फ्रिज था नहीं, यूज़ ही नहीं हुआ आजकल तो क्या गंदा होता। तो बस अंदर से मैंने डस्टिंग कर लिया और अब बाहर से भी कर लूँगी कॉलिन से साफ़ बिल्कुल। और अभी तो ठीक है, लेकिन अब फरवरी से होने वाला है वही हवा चलती है और हमारा ये जिससे फ्रिज यहीं गेट पे है ये वाला टेबल, तो बहुत गंदा हो जाता है, ये धूल वगैरह ना मतलब बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो ये टेबल भी कर दो, इसमें भी पता नहीं बच्चों ने क्या गिराया था, मेरे समझ में नहीं आया। और इसमें भी दाग से लग रखे थे। तो बस टेबल वगैरह सब मैंने साफ़ कर दिया, दरवाज़ा भी साफ़ कर दिया और चमका दिया अपने घर को। <laughs> कल तो वैसे मैंने सफाई कर ली थी, वो मतलब कोने को वो फर्नीचर हटा के, तो आज मैंने ये चमका दिया। और इसके भी फ्रिज के ऊपर मैं खाली करने वाली हूँ अब कुछ दिन में, ये सामान सब हटने वाला है। बढ़ता जाता है बढ़ता जाता है, जितना खाली करो उतना बढ़ता जाता है बढ़ता। अभी पूरा ही खाली करने वाली हूँ मैं इसको ना। तो चलो डस्टिंग कंप्लीट हो गई है। फिर मैं चले गई थी, फिर मैंने खाना बनाया, हन्नू को लेने गई थी। आज खाने में बना था हरा साग का, मतलब पालक दी थी इसकी दादी ने, तो वही बनाया था मैंने। यहाँ पे हन्नू को आते ही बच्चों को भूख लग जाती है, डेढ़ बजे वो आ जाता है, डे एक वही हाँ डेढ़ बजे उसकी छुट्टी होती है। तो यहाँ पे दे रही हूँ उसे साग और डाल दिया है घी। तो आजकल ना खाना कम खा रहा, दे तो दिया है मैंने इतना, बट वो खा ही नहीं पाता इतना, दोबारा तो लेना मुश्किल ही हो रहा है, पता नहीं क्यों उसका ना खाना पीना कम हो गया है। तो बस यहाँ पे चली गई हूँ उसके लिए खाना लेके, और पीछे से वो भी आ जाएगा, वॉशरूम गया होगा, तो उसे कपड़े पहना के, और फिर मैंने कहा कपड़े नहीं, खाना खाने लग गया था वो, तो उसे वही मैंने कहा फ्रिज के ये लगा देती हूँ अब, और क्योंकि सूख गए थे इतनी देर में, तो उसके बाद मैंने खाना, अच्छा जितनी बार हम फ्रिज के ये लगाते हैं ट्रे, उतनी बार भूल जाते हैं कहाँ पे लगानी है कहाँ पे नहीं लगानी है, तो पता नहीं क्यों मतलब एक ना एक बार गड़बड़ हो ही जाता है। तो बस लग गई है ट्रे, सामान रख दूँगी, फ्रिज ऑन कर दिया है मैंने, और रख दूँगी इसके अंदर का सामान। सब्जी वगैरह भी लाए थे आज ना, तो इसलिए ये भी थे। और ये मूली ना, अब मूली के पराठे बनाएंगे कल। आज मैंने वो आज मैंने बनाई थी, आ, मतलब जो आज मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ इस दिन मैंने बनाई है, आज है बुधवार, तो आज मैंने पालक की पूरियाँ बनाई थी, बच्चों को बड़ी पसंद आती है। तो बस ये सब सेट कर दिया है। और इसके बाद आ गई हूँ मैं, इसके बाद मैं आरव को भी लेके आ गई थी। तो ये साढ़े साढ़े तीन साढ़े तीन बजे का टाइम है, उसको मैंने खाना दे दिया था और मैं आ गई थी छत पे। धूप तो हल्की सी थी, बट वो ये अब ना मन भी नहीं कर रहा धूप में इतना रहने का, इतना ठंडा नहीं है अब। तो मैंने कहा चलो कपड़े, आजकल सोना वोना सब बंद हो गया है, मैं मेरी ना आदत छूट गई वहाँ से ना। और फिर अब तो टाइम भी नहीं रहता, तीन बजे तो आरव की छुट्टी होती है, दो पैंतालीस पे, तो कब सोएंगे, तो टाइम भी नहीं रहता। तो कपड़े निकाल लिए मैंने और मैंने कहा चलो यहीं से तह करके यहाँ पे छत पे जो काम हो गया या बाहर पे जो काम हो गया वो हो गया, पता फिर अंदर कपड़े जाएंगे तो बस ऐसे ही डोलते रहेंगे, बोलूँगी अब कर रही हूँ अब कर रही हूँ, फिर ना फ़ोन देखने लग जाओ, कुछ करने लग जाओ, तो ऐसे ही टाइम हो जाता है। तो ये आएंगे चार बजे, उसके बाद हम खाना खाएंगे। तो मैंने कहा चलो तब तक मैं कपड़े वगैरह तह लगा के नीचे चलती हूँ, टाइम पास भी नहीं होता है नीचे भी ना।
तो यहीं पे ये काम हो गया तो ज़्यादा ही अच्छा है, ख़त्म ही हो जाता है फिर उसके बाद तो। तो कपड़े भी ज़्यादा नहीं थे वैसे, और कल होंगे कपड़े, अब कल बच्चे भी नहाएंगे तो कल कपड़े ज़्यादा होंगे। और कल हमें शादी में भी जाना है, तो कल शादी का व्लॉग मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो बस कपड़े तह लग गए हैं। और इसके बाद हन्नू भी आ गया था ऊपर, आरव तो खाना खा रहा था, हन्नू आ गया था ऊपर। चलो मैंने कहा थोड़ी देर बैठ जाती हूँ फिर जब ये ऊपर ही आ गया है। और वो चेहरा ना मेरा इतना ख़राब हो गया ना, शायद धूप में बैठने के कारण, क्या बैठने के कारण, कैमरे में तो बिल्कुल साफ़ दिखता है बट वैसे पास से ना बहुत ख़राब हो गया है, पता नहीं क्या हो गया। और आज ना मैंने सारे जूते भी धुल दिए थे, और एक इनके तो वाइट शूज़ थे ही, धुले ही नहीं थे मैंने पिछली बार से। तो मैंने मतलब अपने भी चारों के जो शूज़ हम पहनते हैं जैसे, कब से नहीं धुले थे, तो धूप थी आज, मशीन भी थी सुखाने के लिए, तो मैंने कहा चलो धुल देते हैं। तो आज मैंने सारे शूज़ भी धुल दिए और मतलब सभी चीज़ धुल साफ़ हो गया। और किचन भी मैंने अब बहुत अच्छे से साफ़ किया था। वैसे मुझे किचन के भी ना वो क्लीनिंग करनी है, बट आज करनी थी, धूप ही नहीं आई आज। और यहाँ पे शाम के टाइम हम चले गए थे हन्नू के लिए, हन्नू की पैंट छोटी हो गई ड्रेस ना, तो वो लेके आनी है। दो ड्रेस ज़रूरी है इनकी ना, लाइट कलर की है, और फिर ना मतलब मजबूरी में फिर धुलनी पड़ती है मुझे शाम को ही। और वैसे तो ये चला लेता है, बट वो ये दो पैंट चाहिए, थोड़ा एक साइज बड़ा ही लाऊंगी ना। तो बस यहाँ पे चले गए थे। उसके बाद हमने खाई टिक्की, मतलब मैंने ही खाई, मतलब एक प्लेट ली, दोनों ने खाई उसमें से। तो चलो इसी के साथ वीडियो का भी एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए आते हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो ये था मेरा आज का दिन, कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर बताना कमेंट में। और इसी के साथ इसी के साथ वीडियो का एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.